स्कूल के प्रिंसिपल के ऊपर कक्षा चार की छात्राओं के द्वारा गलत व्यवहार करने का आरोप लगाया गया है। लड़कियों ने खुद बताया है कि किस तरीके से प्रिंसिपल उन्हें पहले एक कमरे के अंदर ले जाया करता था, उनके कपड़े खुलवाया करता था और उसके बाद उनके साथ गलत काम करता था। लड़कियों को डराया धमकाया जा रहा था और स्कूल जिसे शिक्षा का मंदिर कहा जाता है, वहां ये हैवान जैसे लोग मासूम लड़कियों को अपने हवस का शिकार बना रहे थे। और अब जब आरोप लगे हैं तो प्रिंसिपल ने ग्रामीणों को ही गलत बता दिया है। बताया है कि स्कूल में शराब छुपाया जा रहा था और जब प्रिंसिपल ने शराब का विरोध किया तो उसके बदले में अब उसके ऊपर ये आरोप लगाए जा रहे हैं। पूरा मामला क्या है आपको बताते हैं। अब नमस्कार, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे।
अगर आप SSC, CGI, UPSC prelims, Bihar PSC, Bihar police SI जैसी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपकी मदद करने तैयारी अड्डा आ चुका है, जो आपके लिए लाया है ऑनलाइन टेस्ट सीरीज। मात्र एक सौ पचास रुपए में मिलेगा मेगा पैक। जनता जंक्शन के दर्शकों के लिए प्रोमो कोड जनता दो शून्य दो तीन के तहत स्पेशल छूट। तैयारी अड्डा ऐप प्ले स्टोर पर डाउनलोड करें या फिर वेबसाइट पर भी जा सकते हैं। स्क्रीन पर आपको जानकारी दिख रही होगी। एग्जाम पहले अटेम्प्ट में निकालना है तो अभी जाए तैयारी अड्डा डॉट कॉम पर।
बिहार के सारण जिले की खबर है, जहां राजकीय प्राथमिक विद्यालय के प्रिंसिपल के ऊपर स्कूल की कुछ लड़कियों ने गंभीर आरोप लगाए हैं। लड़कियों का कहना है कि प्रिंसिपल उनके साथ गलत व्यवहार करता था, गंदी हरकत करता था और अगर वो मना करती थी तो उनके ऊपर हाथ भी उठाता था। डराया धमकाया जा रहा था बच्चियों को और फिर शिक्षा के मंदिर में ये गंदी हरकत खुद स्कूल के प्रिंसिपल के द्वारा की जा रही थी। अमनौर के प्राथमिक विद्यालय किशनपुरा के प्रिंसिपल ने स्कूल की मासूम लड़कियों के साथ दुष्कर्म करने की कोशिश की है। शिक्षक और छात्र के रिश्ते को तार-तार करते हुए प्रिंसिपल ने जो किया है उसका खुलासा खुद उन लड़कियों ने किया है जो उसकी शिकार हो रही थी, जिनके साथ स्कूल का प्रिंसिपल ये गंदी हरकत कर रहा था। कक्षा चार की ये सभी छात्रा हैं और कक्षा चार की छात्राओं ने आरोप लगाया है कि उन्हें अलग कमरे में ले जाकर ये आदमी इनके साथ गलत काम करता था, उन्हें डराया धमकाया जाता था, उसके बाद उनके कपड़े खुलवाकर उनके साथ गलत काम करता था। और इसका खुलासा तब हुआ जब राजकीय प्राथमिक विद्यालय के प्रिंसिपल कुमार आनंद बिहारी ने ऐसी हरकत दोबारा से 26 मई को करनी चाहिए। 26 मई को प्रिंसिपल आनंद बिहारी कक्षा चार की कुछ नाबालिग छात्राओं को उनके कक्षा के अलावा किसी दूसरे कमरे में ले जाता है, रूम को अंदर से बंद करता है और फिर मासूम लड़कियों को डराने धमकाने लगा। लड़कियां जब डर जाती हैं तो फिर उनके कपड़े उतारता है और फिर लड़कियों का ये आरोप है कि उनके प्राइवेट पार्ट के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करता है और उसी वक्त एक लड़की दरवाजा खोलकर शोर मचाने लगती है, जिसकी आवाज सुनकर आसपास के लोग स्कूल पर पहुंचते हैं तो उन्होंने जो देखा सबकी आंखें फटी की फटी रह गई। वहां पर आसपास के लोग जब लड़की के चिल्लाने पर स्कूल में पहुंचे तो कई लड़कियां बिना कपड़े के वहां पे खड़ी मिली, जिसका जिसके बाद ग्रामीणों का गुस्सा फूटा और फिर जब लड़कियों से सवाल किया गया तो एक एक करके सभी लड़कियों ने रोते रोते सब कुछ बताया कि कैसे स्कूल में उनके साथ ये गंदी हरकत करता था प्रिंसिपल। बाकी अब प्रिंसिपल की एक तरफ खूब पिटाई हुई है, ग्रामीणों ने जमकर उसे पीटा है, स्कूल में हंगामा किया गया है, इसे निलंबित करने की अब लगातार मांग की जा रही है। तो वहीं दूसरी तरफ इसकी सूचना जब पुलिस को दी गई तो पुलिस भी इस मामले में अब जांच पड़ताल कर रही है। वहीं दूसरी तरफ अब जब खुद के ऊपर आरोप लगा है तो स्कूल का प्रिंसिपल जो आनंद बिहारी है वो सभी आरोपों को गलत बता रहा है। उसका कहना है कि स्कूल के कुछ स्कूल में जो गांव के लोग हैं वो शराब रखा करते थे और जब उसने शराब रखने का विरोध किया तो गांव वाले उससे नाराज हो गए और उसके बाद उसके ऊपर गलत आरोप लगाने लगे। लड़कियों को भी बहला फुसला कर ऐसा कहने को कहा जा रहा है। ये कहना स्कूल के उस प्रिंसिपल का है जिसको लेकर स्कूल की जो मासूम लड़कियां हैं वो कह रही हैं कि वो उसके साथ गलत व्यवहार करता था। बाकी अब इस मामले में जांच की जा रही है। पुलिस का कहना है कि जांच करने के बाद अगर शिक्षक के ऊपर जो भी आरोप लगे हैं उस वो अगर सही साबित हो जाते हैं तो फिर प्रिंसिपल के ऊपर कार्रवाई की जाएगी और उसे उसके पद से भी निलंबित किया जा सकता है। बाकी इस मामले में कोई अपडेट आती है, नई जानकारी आती है तो आप तक उसे हम जरूर पहुंचाएंगे। तब तक ऐसे मामलों को लेकर जिस तरीके से शिक्षा का मंदिर कहा जाने वाला स्कूल में ऐसी गंदी हरकत की जा रही है, उस पर अब आपकी क्या राय है? अपनी प्रतिक्रिया आप कमेंट सेक्शन में दीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी खबरों के लिए बने रहें जनता जंक्शन के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।